दोस्तों जय श्री राम। मैं हिमांशु शर्मा आपके अपने ही YouTube channel astro with sharma jee में आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करने जा रहे हैं शनि देव की महादशा में करें यह तीन महा उपाय। जी हाँ, शनि देव की महादशा में करें यह तीन महा उपाय। यदि आपको शनि देव की महादशा चल रही है और शनि देव शुभ परिणाम दे रहे होंगे तो भी और अशुभ परिणाम दे रहे होंगे तो भी, दोनों ही स्थितियों में आप इन उपायों को कर सकते हैं। शुभ परिणाम दे रहे होंगे तो शुभता बढ़ जाएगी, अशुभ परिणाम दे रहे होंगे तो अशुभता कम हो जाएगी। यह तीनों के तीनों ऐसे उपाय हैं। चाहे आपका जन्म किसी भी लग्न में हुआ हो, किसी भी राशि में हुई हो, किसी भी नक्षत्र में हुआ हो, आप इन तीनों उपायों को कर सकते हैं। इसका सिर्फ और सिर्फ आपको शुभ परिणाम ही आपके जीवन में परिलक्षित होगा। उपाय नंबर एक, नंबर एक देखिए, शनिदेव के पास ना कुछ चीजों का कारकत्व है। उसमें से एक कारकत्व है उनके पास दिव्यांग जनों का, विकलांग जनों का, डिसेबल्ड लोगों का। आप अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार विकलांग लोगों को, दिव्यांग लोगों को कुछ ना कुछ उनके आवश्यक चीजें, उनके जरूरत की चीजें आप उन्हें दान अवश्य करें। सबसे पहली बात। नंबर दो, पीपल देव में नियमित रूप से आप जल अर्पित करना प्रारंभ करें, रविवार को छोड़कर। सोमवार से शनिवार हफ्ते में छह दिन आप नियमित रूप से पूरे भक्ति भाव के साथ आप शनि देव में जल अर्पित करें। आज का तीसरा और अंतिम उपाय। तीसरे उपाय के पूर्व दोस्तों मैं आप सभी से आग्रह करता हूं, वीडियो को लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम, जी हाँ, कमेंट बॉक्स में जय जय श्री राम अवश्य लिखें। उस ईश्वर का नाम अवश्य लिखें जिसके अनुकंपा से मैं इस वीडियो को बोल रहा हूं और आप इस वीडियो को देख रहे हैं। आज का तीसरा और अंतिम उपाय, हनुमान जी के मंदिर में तिल के तेल का, जी हाँ, तिल के तेल का आप दीपक अर्पित करें। हो सके तो दीप आप पश्चिमाभिमुख होकर, पश्चिमाभिमुख आप दीप अर्पित करें। जब आप दीप अर्पित करें तो उस दिए की अग्नि जो है वह पश्चिम दिशा की ओर प्रज्वलित होनी चाहिए। यदि ऐसा न भी करते बने तो फिर भी चलेगा। बस आप हनुमान जी के मंदिर में प्रत्येक शनिवार को आप तिल के तेल का दीप अर्पित करें। चलिए दोस्तों, आज के लिए आप सभी मुझे इजाजत दें। मैं अगले कार्यक्रम में फिर एक नए विषय वस्तु के साथ मैं आपकी सेवा में हाजिर होऊंगा। आज के लिए जय जय श्री राम।